आज डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विग्यान, भौतक विग्यान और जी विग्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउनलोड करें यह हमें दिया हुए तार का दरविमान, तरार के दरविमान को कैपिटल M से प्रदर्शित करें, तो वह हमें किता दिया है, पांच गुणा, दसकी घात यहां पर रिन तीन, यह किसमें होगा? यह होगा किलोग्राम पर, यह दिया हुआ है हमें, इसके लावा हमें तार में उत्पन्य तनाव का मान, यह तार में दी गई तनाव का मान हमें किता दिया है, 60 यह बना है न्यूटन पर, तो ठीक है हमें पूछा क्या जा रहा है, हमें पूछा जा रहा है, इस प्रकार तार में उत्पन्य होने ले अनुप्रस्त तरंगों की चाल क्या है, तो इस तरह त क्या रहे हैं वी तो हमें चाल को बता रहे हैं और प्रस्ततरंगों के जो उत्पन हुई है उस छड़ में और यहां पर बात आती है टी की टी का मान यहां पर तनाव को बता रहा है और जब की स्मॉल प्रती एकांक लंबाई पर हमें दर्विमान यदी निकालना होगा तो small m यहाँ पर क्या होगा capital m कमान हमारे पास 5 गुणा 10 की घात रिन तीन की रूप में और यहाँ पर add लंबाई की बात की जारी लंबाई केता दिया हुआ है पर पर 6.9 की रूप में 6.9 गुणा 10 की घात यहाँ पर होगा कि कि लोगराम किलोगराम में किस में किलोगराम प्रती मीटर में हम इसे लिखें स्मॉल एम का मान हमें मिल गया अब हमें क्या निकालना है अनुप्रस्त तरंगों की चाल तो अनुप्रस्त तरंगों की चाल का सूत्र हमारे पास है तो उसे व के रूप में हमने प्रस्त किया था वर्गमूल के रूप में जिसका मान था वर्गमूल टी बटे स्मॉल एम के र वाले अनप्रस्त रंग के लिए उसकी चाल का सूत्र यहां पर मिला हल करते हैं तो अंदर के मान को हल करने के बाद हमें कितना मिलता है वर्गमूल के अंदर इसका मान हमें प्राप्त होता है आठ दशमलो छे नौ छे गुणा दसकी घात तीन के रुप में दसकी घात यहां पर हमने तीन ले लिया ठीक है तो वी का मान हमारे पास कितना अहल करने के बाद इसका मान आता है हमारे पास लगभग 93.25 किसमे आएगा मीटर प्रती सेकंड पर लेकिन हम इसे और क्या लिख सक में उत्पने होने वाले अनुप्रस्ते तरंग के लिए उसकी चाल का मान केता होगा तो उसका मान हमें 93.25 मीटर प्रती सेकंड प्राप्त होता है धन्यवाद